हेलो फ्रेंड्स, Ghar Ghrihasti में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ पूजा के लिए आसन। आसन बनाने के लिए मैंने ले लिया है एक ब्लाउज का पीस जो कि हमारे पास रखा हुआ था, उसी का मैं आसन बनाऊंगी आज। मैंने इसकी लंबाई सत्रह और चौड़ाई भी सत्रह ही रखा हुआ है। अगर मैं फ्रेंड्स आपको और बड़ा आसन चाहिए तो आप इसकी लंबाई और चौड़ाई बढ़ा सकते हैं। आपके पास कोई भी कपड़ा हो आप उससे ये आसन बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि ये ब्लाउज का पीस ही हो, कोई भी कपड़ा हो आप उसका आसन बना सकते हैं। ये आसन मैं बहुत ही सिंपल तरीके से बनाने वाली हूँ, बहुत ही सुंदर आसन। दिव्या पाठक जी, मैंने आपके लिए आसन बनाने के लिए पूरे दिल से कोशिश की है। मैं आशा करती हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगा। इस कपड़े को मैंने चार लेयर में फोल्ड कर लिया है और ये देखिए मेरे पास साड़ी की लेस पड़ी हुई थी, ये मैं इसी में लगाने वाली हूँ। आपके पास कोई भी लेस हो साड़ी के किनारे वाला तो आप लगा सकते हैं। पतली वाली लेस हो या मोटी वाली, चौड़ी वाली, कोई भी हो आप लगाइए। बहुत ही सुंदर आसन बन के तैयार हो जाएगा। इसी तरीके से देखिए। चलिए तो इसे शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले हम चारों तरफ किनारे पर सिलाई लगा लेंगे। इस तरीके से देखिए, अच्छी तरह से कपड़े को पकड़कर चारों फोल्ड पे सिलाई लगा लेंगे। इसी तरीके से चारों तरफ सिलाई लगा लेंगे अच्छी तरह से। और ये देखिए लेस को हम इस तरह से रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा लेंगे। ये पूजा का आसन देखने में बहुत ही सुंदर लगता है, बहुत ही आसान है, फटाफट बन के तैयार हो जाता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, कोने पे हमें इस तरीके से मुड़ना है। ये देखिए आप देख सकते हैं। एक बार और मैं इसे मोड़कर आपको दिखा दे रही हूँ। और इसके ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। जो मैंने किनारे को मोड़ के रखा हुआ है उसे हम पकड़े रहेंगे, उसके ऊपर से सिलाई लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से। और अब हम कपड़े को घुमा देंगे। और ये वाली सिलाई अभी हम बाद में लगाएंगे, पहले हम सीधी सिलाई लगा लेते हैं।
और ये देखिए फ्रेंड्स, फिर से हम किनारे पे उसी तरीके से सिलाई लगा लेंगे, जैसा कि मैंने पहले लगाया हुआ है। चारों कोने में इसी तरीके से मोड़ के सिलाई लगा लेंगे। और यहाँ पे हम सिलाई बाद में लगाएँगे, जैसा कि मैंने पहले बताया था। और चलिए हम सीधी सिलाई लगा लेते हैं। और ये देखिए, अब हम बीच में से सिलाई लगाएँगे यहाँ से, ऊपर से। चारों तरफ़ सिलाई लगा लेंगे इसी तरह से। और कोने में हम इसी तरीके से सिलाई लगा लेंगे, ये देखिए घुमा के। और फिर से हम कपड़े को घुमा लेंगे, एक बार फिर से सिलाई लगा लेंगे। और इसी तरीके से फ्रेंड्स हम चारों तरफ़ सिलाई लगा के पूजा का आसन तैयार कर लेंगे। मैं ये पूजा का आसन बहुत ही सिंपल तरीके से बता रही हूँ फ्रेंड्स। आशा करती हूँ कि आपको बहुत पसंद आएगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा पूजा का आसन बन के बिल्कुल तैयार है। बहुत ही सिंपल सोअर है ये पूजा का आसन। आप भी हमारे तरीके से ये पूजा का आसन बना के ज़रूर से ट्राई करिएगा। अगर मैं आप चाहें फ्रेंड्स तो बीच में आप इस तरीके से गोटा लगा सकते हैं। मैंने लगाया नहीं है ये गोटा, मैंने सिर्फ़ रख के आपको दिखाया हुआ है। अगर मैं आपको अच्छा लगे तो आप लगा सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा पूजा का आसन बनके बिल्कुल तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, अगर मैं आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।